Hello everyone, एक लड़का जो की भूग से परिशान था और उसे आज खाना नहीं मिल रहा था लास्ट में वो एक घर में जाकर पहुंचता है जहाँ पर एक लेड़ी अकेली रहती थी वो लेड़ी उसे भर पेट खाना खिलाती है और वो लड़का चला जाता है वही लड़का पढ लिखकर एक डॉक्टर बन जाता है और एक हॉस्पिटल में काम करने लग जाता है लेकिन वो लेड़ी एक दिन बिमार पढ जाती है परिवार वाले दूर रहते हैं तो उसे आसपड़ोस के लोग ही हॉस्पिटल में एडमिट कराते हैं और उस लेडी का उसी हॉस्पिटल में इलाज चलता है जहां वो लड़का डॉक्टर होता है पर इलाज के लिए पैसे कहां से आये यह सोचकर वो लेडी दुखी होने लगती है लास में एक कमपाउंडर उसे बिल दे कर जाता है जिस पर लिखा होता है कि आपका बिल चुकाया जा चुका है वो पूछती है कि यह बिल किसने पे किया तब वो लड़का जो की डॉक्टर बन चुका था उस लेडी से बोलता है कि आपने एक दिन मुझे भर पेट खाना किलाया था यह उसका कर्ज है जो मैं आज उतार रहा हूँ इसलिए इनसान सब कुछ बूल सकता है लेकिन उस शक्स को कभी नहीं बूल सकता है जिसने जरूरत पढ़ने पर उस शक्स की मदद करी हो स्टोरी पसंद है चैनल को लाइक शेयर और सबस्क्राइब करें और अगर आप मुझे फेस्बूक और इस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो मेरे पेज को भी फॉलो करें